नमस्कार किसान भायों मशीन वाले यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे दो बड़े ट्रेक्टर के कमपेरिजन के बारे में स्वरात 745 FE और फोर्स सन्मान 6000 ट्रेक्टर के बारे में आज हम इस वीडियो में प्यूरी डीटेल्स में जानकारी देंगे कौन सा अच्छा ट्रेक्टर है इन दोनों ट्रेक्टर की प्राइस, स्वेसिफिकेशन और भी कई सारी डीटेल तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों ट्रेक्टर के प्राइस के बारे में फोर्स सन्मान 6000 की एक शोरूम प्राइस है साट लाग चालीस अजार से साट लाग साट अजार के बीच में वहाँ स्वाराज 745 FV ट्रेक्टर की एक शोरूम प्राइजे 6,24,000 से 6,62,000 के बीच में अब बात करते हैं इन दोनों ट्रेक्टर के स्पेसिफिकेशन के बारे में सबसे पहले बात करते हैं HP फोर्स संद्मान के अंदर आपको 50 होर्स पाउर का एंजिन दिया गया है 3136 CC का स्वराज के अंदर आपको एंजिन मिलता है RPM की बात करें तो 22 RPM आपको फोर्स संद्मान 6,000 में मिलता है वहाँ 2000 RPM स्वराज 745 FV ट्रेक्टर के अंदर मिलता है सिलिंडर की बात करें तो दोनों में से 3 सिलिंडर एंजिन लगा हुआ है air filter की बात करें तो force के अंदर आपको dry type air filter दिये गए वहाँ स्वराज के अंदर three stage oil bar type air filter दिये गए है अब बात करते हैं transmission की सबसे पहले बात करते हैं clutch तो आपको force के अंदर dual clutch option मिलता है वहाँ स्वराज के अंदर single dry disk option available है और option के तोरपा dual clutch option भी available है transmission की बात करें तो synchronized mesh आपको force के अंदर मिलता है वहाँ पर constant and sliding mesh आपको स्वराज tractor के अंदर मिलता है gearbox की बात करें तो force के अंदर आपको 8 forward और 4 reverse gear के साथ a tractor market में available है वहाँ पर स्वराज के अंदर आपको 8 forward और 2 reverse gear मिलते हैं अब बात करते हैं brakes के तो force सन्मान के अंदर आपको fully oil immersive multi plate disc brake दिये गए वहाँ पर स्वराज के अंदर dry और oil immersive brake दोनों option एवेलेबल है turning radius की बात करें तो force सन्मान के अंदर 2950 mm का turning radius एवेलेबल है वहाँ स्वराज के अंदर आपको showroom पर जाके ही पता चल सकता है अब बात करते हैं steering के वहाँ स्वराज के अंदर आपको दोनों option मिलते हैं mechanical और power steering अब बात करते हैं fuel tank की तो force सन्मान के अंदर आपको 44 liter का fuel tank मिलता है वहाँ स्वराज के अंदर 48 liter का fuel tank एवेलेबल है अब बात करते हैं hydraulic यानिकी lift capacity तो 1450 kg का आपको फोर्स संद्मान 6000 में मिलता है वहाँ स्वराज के अंदर आपको 1500 kg का lift capacity एवेलेबल है अब बात करते हैं टायर की तो सबसे पहले बात करते हैं फ्रन टायर की तो 7.516 के आपको फोर्स के अंदर फ्रन टायर दिये गए वहाँ पर 616, 7.516, 9.520, 818 के फ्रन टायर आपको स्वराज के अंदर अवेलेबल है आपको स्वराज के अंदर multiple variant मिलते हैं अब बात करते हैं rear टायर की तो फोर्स संद्मान के अंदर 14.928, 16.928 और स्वराज के अंदर 13.628 और 14.928 के rear टायर दिये गए है अब बात करते हैं additional future की तो फोर्स संद्मान के अंदर आपको two wheel drive option अवेलेबल है वहाँ स्वराज के अंदर दोनो यानि की two wheel drive option और four wheel drive option अवेलेबल है अगर आपको इवीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करे और हमारी इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करे और पास में दिये गए बेल आइकन को प्रेस करे ताकि आगे आने वाली वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिल सके प्रॉप्हिढ जाङक्र करेड़ी और ताकि आ हमारी थिवार सके टोरेज़ में आपको बाईको तर्यां में सक्टा आपको या ओाय दियुदान आपको करे और राईको उत पानको को शक्तार भीडियो को में सक्तावाइबल है